गुडिविंग दोलोफ यूटुम तो माई यूटुब चानल कैसे भी वफ़ लेकम बढ़ी आसे आप अपन्जॉय कर रहे हैं इससे पहले पांच पार्ट्स के वो अपलोड किये जा चुके हैं आज उसी सिरीज को कंटीनियू करते हुए पार्ट नमबर 6 को अपलोड कर रहे ठीक है तो अब जल्दी सा स्टार्ट करते हैं कोशे नमबर 29 ठीक है अगर आप अबसर्व करो तो B है है एच है L है जे है और पी है इसके बार आपको यहां पर बताना है कि कौन सा नमबर जो है वो यहां पर आएगा नहीं कौन सा लेटर जो हो यहां पर होगा अच्छा इस इसके लिए बेटर क्या है कि आप एक बार वीडियो को पॉस कीजिए आपके पास एक सारे के सारे जो यहां पे छे को आपको प्रॉबरली विजिबल होंगे एक बार सल्प्राइब करके देखो यार कि कितने कोशिंस के लॉजिक साफ क्राक कर पाते है उस बेसे पर आपने ट्विंटिनाइग को देख़े आग देख बी अगर मैं बात करो बींत के लिए को इसह क्ती है को रॉजपने अब श को ईक कोई और में दो एक शे कर ते दीन का है यहां पर आप दिठेंस कितना शे ह्कया निदि कि यहां पर दिठेंस है शे का है, यहां पर डिपा को इक हो तो देखो है भी 2 का difference, लेकि फिर 2 के बाद यहां पर 0 का difference होना चाहिए ना, क्योंकि pattern क्या होगा, 6 पर 4 फिर 2 मतलब 2-2 कम हो रहे, even numbers में 2-2 की decrement हो रहे, है ना, लेकिन वो हो नहीं रहा, बिकोज यहां पर 0 आना चाहिए था, difference के बीच में, बतब जो letter यहां पर हो, यहां यह logic तो गया फिर, अब जरा देखो, इसमें जो logic लगा था आपको बताना हो, देखो, यह 2 है और यह वाला 10 है, इनके बीच का difference कितना है, बताओ, 8 का है, confirm, ठीक, इसके बाद देखे, यह 8 और यह 16, इन दोनों के बीच का difference कितना है, यह भी 8 का है, बासमझ में आ रहे है, म अब देखो, chances क्या है, दो नमबर जाने कि, यहा तो यहाँ पर 4 आज है, तो भी 4 और 12 का difference कितना होता है, 8, यह पर यहाँ पर कितना है, दूसा नमबर, 20 आज है, क्योंकि 20 और 12 का difference भी अभी कितना होता है, 8 होता है, लेकिन यह तो option 4 हो सकता है, यह तो 20 होता है, अब हमें पता कैसे लगेगा किया कौन सा उप्षिन सही है उसको समझे दो था तो दो के ऑपोजिट में दो से बड़ा नंबर लिखा है आठ जोड के लिखा गया है बारा था सुरी आठा आठ के बाद जो सामने लिखा हुगा 16 यह क्या है यह इसमें आठ जोड कर लिखा गया मतलब उस अगर लॉजिक समझ ना आते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स जिवाना उसमें प्लीज कमेंट यह करो कि हां समझ में आगी चुज़ा ओके नेक्स देगो OPI यहाँ पर आपको बताना है कुशन मारते हैं यहाँ पर एक तरसे देखें कि अगर यह जो आपको दिखरा लीज में यह एक आफ है मतलब इसके ऊपर कुछ लेटर्स इसके नीचे कुछ लेटर्स काफी एक इंपोर्टेंट लॉजिक होगा दिखना जान से अगर नहीं बात करूँ K और L मेरे खिल K और L एक दूसरे के साथ हाते हैं मतलब कि I, J, K, L लेक्ते से क्ल के बाद क्या नहीं है हमारे पास M और N अगर आप इनका ग्याप कर देंगे तो फिर यहां पर क्या आना चाहिए एच और आई और याना चाहिए ना तुम्हें है कि नहीं है और एच आपके option में उप्षिंट में लिका ह्या है आपको ऑफ यह है तो इसके बाप क्ल के बाद म स्वेस्ट क्या आप देखें क्या हो गया है तो इन में आ रहा है तो हमारा पर देखना के लगबग सीमनों चेकिए बस यहां पर क्या है ऊपर लेटर से है नीचे है इस कि अगर देखना के क्या करूं अगर मैं इसे फी एक हाफ में क्या करूं प्रेक करूं तो ढ़ों डेना पी एस वी और यहां पर बहुँनिवी है ना अगर यहां पर यहां पर देखो दिक वैले की वैलिव उतनी होती है चा जो जो. परны फ़िल बात करें थी फेल यहां छो आखर 50. यहां हो दिक मेरा किलिए होगी नहीं होगी आतको डी कर toufa देहना है 11, 19 के पीच में हैक कितने का या और यहां पर आपको वैलू बतादी है अब जैघना 16 और 19 के बीच पर 19 और 22 के बीचे 25 और Simmons तो इन all-Hum फैक है यह वाली तो वालिगे उपर साइसके में अब कूह ङोगी क्बार हो तो गीडार सुध यहां पर वैल्यू बढ़ रही है 16, 19, 22, 25 लेकि नीचे वैल्यू क्या हो रही है घट रही है देखो ग्यारा ग्यारा कब आठ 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 की बाद पांच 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 बाद क्या होगा तो होगा यहीं कि मेरा आंसर कॉंदर सही हो जाएगा option number 30 ठीक है तो ऊपर भी दीन-दीन यहां पर आपको बताना है कि क्या आएगा OE की वैल्यू नीचे दी गई है कि मेरे काल से आपने वीडियो को पॉस्ट करके एक बार अपने से self कोशिश करिए कि इतना इसमें आप कौन सा लॉजिक कर रहे हुआ कैसे क्राक करो आंसर क्या करोगे यहां को समझ में आ गया हु 12 को 4 से डिवाइड करो देखो 3 आ रहा है सन में आ रहा है ठिक अगला देखो IC, I की वैल्यू कितनी होती है या 9 और C की वैल्यू कितनी होती है 3, क्या आप करें कि 3 आ जाए डिवाइड से पास है जो लॉजिक को पल लगाया आपने वो हर में लगेगा, तो 3 से डिवाइड क पितना आएगा, 3 आएगा, लेकर अब पता क्या दए, ओप्शेम वेट्वा यहाँ पर क्या लिख रहा है 3, अब बच्चे क्या करते हैं महालो के in case logic ना crack कर पाएँ, तो वो यह सोचने है कि यहां पे 3, यहां पे 3, यहां पे 3 हो सकता है, यहां पर भी 3 है, वो क्या करते है यह भी आप जानतों, तो रिस्क नहीं लेना है, अब देखो, Z है, Z की वैलू में इतनी होगी, 26, और V की वैलू में इतनी होगी, 2, तो अगर यहां पर आप देखो, तो डिवाइट करो, तो दो से 26 हो बाटर की तना है का अंसर, 13 है, यानि कि इस सवाल का जो अंसर है, वो क्य वैलू 21 है, TV की वैलू यहां पर 220, FK की वैलू 33, LI की वैलू आपसे तूशी करें, ठीक है, तो बहुत ही ध्यान से जाना है, इसको समझो वो शुल को, अगर हम बात करें C की, तो C की वैलू कितनी होती है, 3, ठीक है, और N की वैलू कितनी होती है, 40, ठीक, क्या करेंगी एक क साथ है, और एक्जाम्बल चलो, अगर हम एक बार एड करके देखें, तो 14 प्लस 10, 17 ही तो होता है, 21 है, तो एक बार बेखते हैं, आधा बढ़के, यहां तो 21 है, next जरा चेक करो, T, T की वैलू कितनी होती है, 20, और V, V कितनी होती है, 20, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठी और एक बार आधा गरो, तो कितना आजाएगा, 220, को लिखा भी किया, 220, मतलब कहीं न कहीं लॉजिक फुड़ा सा क्राक तो हुआ, और इसकी लॉजिक जो है, वो पूरी तरह से यही है, इसको प्रूफ कॉन कर रहेगा, अगला वला, अगर F की वैलू भी इस लॉजिक से 33 तो मतलब तन पर मैं आप यहाँ पर अराम से निकाल सकते हैं, देखिए, F की वैलू 6 और K की वैलू जाएगा, तो 6 ए 6, 2 से डिवाइट करेंगे, तो 80, सही है, तो 33 आगया, यहाँ पर भी किया है, मतलब आपका लॉजिक बिल्कुल ठीक है, तो अगर ठीक है, तो LI में भी अगर आप इसको 2 से डिवाइट करेंगे, आपका आपका आंसर कितना हो जाएगा, 54 यादि कि इस कोशन के लिए, आपका आंसर कितना है, 54 ठीक है, बात समझ में आ रहे हैं, हाँ जी, अब जल्दी से देखिएंगे, कोशन नमर 34, बहुत easy logic है, सबसे मेरे खाल, इस पूरे 6 इस सबसे easy यह बाद, बी, बी के वैल्यू कितरी होती है, 2, और सी, बी के वैल्यू कितरी होती है, 3, बीको 2 प्लस 3 गारो कहाँ है, 5 से रहे है, simple है कि नहीं, टी, देखो टी के वैल्यू होती है, 20, आर, आर के वैल्यू होती है, 18, 20 में 18 जूट तो कितना हो जाएगा, 31, ठी तो आपको बता है कि भाई जितने भी एक्जाम्स हैं वो अल्मोस हो चुके है तो अगर आपको अच्छा लग रहा है वीडियो का चानल को सब्सक्राइब करो लाइक करो वीडियो को और इसे जितना ज्यादा होसा त्यार उतना शेयर ठीक है अच्छाँ